तर आज की जो प्रेस वारता आपने बुलाई है क्या गुणिगे इसका आज दो है अजए ठकल से हमें इसका खादी स्वार्टेव रिए वार्टेवल दो है तर वो यिए बंतर सिका बंतर सिकार्टेव करें सक् scientifically क्याम पासा में तर ठर वन में वया हुच घर। नितक्वला का сам बंतर सिकार्टे करें स्टूती वॉथिद। आपकारो फिन्हांने पर्फॉर नम्रफॉरा पर्फॉर। पर्फॉर कर देवार को वीगॉर्पॉर करते प्रफॉर्पॉर कासे पर्फॉर्पादी प्रफॉर्फ वन्यूर्ब फियाथ भी। प्राद्ट राद्ट आफ और ये युराख प्लाद जा प्लाद इनोर्ट जा रख़ाव। I am not going all well with all my help I have been authorized I, the president of the party has been authorized to appoint a working committee member among the senior ones as a as a working president that I'll decide I'll hold a press conference hold a special meeting to announce the name of the working president of the Memphis party and the Memphis party has the working committee who met after a long time has taken very important decision with the active participation of the Memphis party working members from Ladakh Kashmir and Jammu province and Jammu province Jammu province announced the rest of the press statement my statement today on my behalf Jammu has said Thank you sir with kind permission and orders आज हमारी पैंथर्स पार्टी की जो एक रिकोगनाइस्ट पुलिटिकल पार्टी है जम्मु कश्मीर लदाक सिटेट में जम्मु कश्मीर में तीन पार्टियां हैं जो रिकोगनाइस्ट हैं जिसमें नैशनल कांफरंस है एड़ीपी है और जम्मु कश्मीर नैशनल पैंथर्स पार्टी है और हम एनाउस करते हैं कि हमारी पार्टी जो है जो 1982 में बनी थी और जो हमारा मुद्दा था उस वक्त हक और इंसाफ यहां के लोगों के लिए यहां के मुसल्मानों के लिए यहां के हिंदूं के लिए यहां की गुजर बरादरी के लिए यहां की शिडूलकाश बरादरी के लिए यहां के डोगरा बरादरी के लिए यहां की ब्रह्मन बरादरी के लिए माजन बरादरी के लिए क्रिशन बरादरी के लिए जितने भी पहाड़ी बरादरी के लिए जितने भी कम्मिनिटीज हैं जितने भी इथनिक ग्रुप्स हैं उनको उनकी आवाज को बलंड करने के लिए हम आखिर तक लड़ते रहेंगे एक एक जो पैंथर्स पार्टी का फाउंडिंग मेंबर हैं जि इस पार्टी को 1982 में प्रफेसर बीम सिंग जी ने बनाई थी जो उस वक्त हम स्टूडन्ट लीडर थे हमारा यही मकसद था कि हमारा कोई रिजनल मसला नहीं था कोई प्राविंशनल मसला नहीं था परन्तो हमारा मसला था चमू कश्मीर की डेकलेक्टिड अवाम को जो इन प् पिछले 75 साल से किसी शकल में या किसी शकल में हम चाहते हैं कि इन लोगों को यहां के लोगों को कश्मीर के लोगों को कश्मीर के मुसल्मानों को हिंदू को सिक्खों को इनसाफ मिले जमू के हर तबके को इनसाफ मिले और यहां जो ना बरादरी ता आज तक सिलस्रा चलता आ रहा है और हमें अफसोस है कि जब से बीजेपी सरकार आई तब से आज तक जमू खिते के साथ वही स्लूप वही बे इंसाफी वही नाबराबरी का जो सिल्सला आज तक चालू है यह जो आप कुछ पार्टियां बाहर से आ रही हैं यहां जम्प कर रही हैं कि यहां कुछ हम मेवा खाएं लेकिन उनको यहां कुछ नहीं मिलने वाला है रियासत जमू कश्मीर का एक स्पेशल स्टैТस है एक स्पेशल quaलिटिक्स है जो यहां के लोग यहां के लीडर प्रफेसर भीम सिंग जैसे लोग जो हैं वही समझ सकते हैं वही उसको इकठ जमू कश्मीर लड़ रियासत को रख सकते हैं और लोगों को इनसाफ दे सकते हैं हमें खेद है कि जब से ये बीजेट की सरकार आई है इन लोगों ने यहां के अवाम जो है जो यहां का नौजवान है जो यहां का जो आम इनसान है उसको कोई इनसाफ नहीं मिल रहा है सिकी में जो हैं वो एनॉंस हो रही हैं जो प्रोग्राम में एनॉंस हो रही हैं सिर्फ ये फिगर्स बताते हैं इतने सब करोड रुपए इतने लाक करोड रुपए वो कहां जाते हैं क्यां खर्च होते हैं क्या होते हैं यहां तो हमारे डेली वेजर्स बाई जो है जो S.P.O.S. या दूसरे जो हमारी बेटियां ने जर्डी वेजर्स टीचर लगी हुई है या एनम्ड वरकर्स हैं नर्सिस हैं या डॉक्टर्स हैं उनको तनखार नहीं मिल रही है तो ये करोडूं का जो हिसाब दे रही है बीजेटी सरकार जमू कश्मीर को एक उनसा हिसाब दे रहे हैं हमें सिर्फ प्रफेसर बीम सिंग, प्रफेसर बीम सिंग की पार्टी ही यहां के लोगों को इनसाफ दिलाएगी चाहे हम जिन्दा रहें, मरें, हम तो डिल लास्ट हम सिटरगल करते रहें, कोशिश करेंगे लेकिन हम लोगों के साथ बे इनसाफी और दोखा नहीं करेंगे हम वो लोग नहीं हैं कि अगर हम कम्जोर बढ़गे अपने काम में, अपनी सिटरगल में या हम लोगों को इंसाफ नहीं जिला पाए तो हम बाग जाएंगे हम पीर दिखाएंगे वो हम हम मैंसे ऐसा कोई बनता नहीं है लेकिन आप मालूम है मेरे बच्चो बेटियों के इस दुनिया में पैसा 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 और हमारे कुछ लोगों को भी वो चस्का पड़ गया क्यो तो कि वो मंतरी बने उन्होंने लुट्फ पथाए उन्होंने बिठाया खाए उन्होंने घार पहने उन्होंने सोचा यही पालिटिक्स है यही लाइफ है यही इंसाफ है लेकिन my dear media friends this is not justice this is not justice we want justice with the poorest of the poor with the poorest of Muslim in Jammu, Kashmir Tangdaar, Punch, Rajori यहां के हिंदू मसल्मान, सिख, इसाई के साथ इनसाफ करो, उनके बच्चों के इसाफ इनसाफ करो, उनकी बेच्चों के इनसाफ करो, यही हमारा एम है, यही हमारा स्लोगन है, यही हमारा प्रोग्राम है, जब तब हम जिन्दा रहेंगे, जैहिन जैवारत